Hello everyone, welcome back to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। मोस्टली पेरेंट्स एक चीज़ को लेकर हमेशा परेशान रहते हैं और वो होता है बेबी का वेट। बच्चे का वज़न ठीक से नहीं बढ़ रहा है, बेबी का वज़न पहले अच्छा था पर अब कम होता जा रहा है, तो हमें क्या करना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे आसान से टिप्स बताने वाली हूँ और कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाली हूँ जो कि आपको अपने बेबी की डाइट में इंक्लूड करनी है, जिसे अगर आप बेबी को खिलाते हैं तो एक महीने के अंदर ही आप अपने बेबी के वज़न में अंतर ज़रूर देखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि क्या अपने बेबी का वैक्सीनेशन, टीकाकरण आप टाइम से कराते हैं या नहीं। सबसे पहला पॉइंट है कि बच्चे को आपको हर दो से तीन घंटे में दूध पिलाना चाहिए अगर वो छः महीने से छोटा है तो, चाहे आप ब्रेस्ट फीडिंग कराते हो या फिर फॉर्मूला मिल्क पिलाते हो। फिर जब आपका बेबी छः महीने से बड़ा हो जाता है तो भी इस चीज़ का ध्यान रखें कि हर दो से तीन घंटे में बेबी को कुछ ना कुछ आप ज़रूर खिलाते रहें। जैसे तीन बार आपने ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर करा दिया तो बीच में कुछ ना कुछ स्नैक्स बेबी को देते रहें, वो भी हेल्दी स्नैक्स। मसाज भी बच्चे का वज़न बढ़ाने के लिए बहुत ज़रूरी होती है। शुरुआत के एक से डेढ़ साल तक आप बच्चे की मसाज डेली करें ताकि बच्चे का अच्छे से वज़न बढ़ पाए और बेबी की जो बॉडी है वो भी अच्छे से स्ट्रांग हो पाएगी। नंबर थ्री है विटामिन डी। तो बेबी को शुरुआत के एक साल में जो विटामिन डी की ड्रॉप्स आती हैं वो आप ज़रूर दें, डेली दें। जितना आपके डॉक्टर ने आपको बताया उतना देना चाहिए आपको। तो इससे भी बच्चे का वज़न बढ़ने में मदद मिलती है। और साथ ही साथ सुबह की जो धूप होती है उसमें पंद्रह मिनट कम से कम बच्चे को ज़रूर लेके जाएँ। अब हम बात करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें बच्चे की डाइट में इंक्लूड करने से बच्चे का वज़न तेज़ी से बढ़ता है। नंबर वन है आलू यानी कि पोटैटो। तो आपको अपने बच्चे की डाइट में आलू को इंक्लूड करना है। जैसे आपका बच्चा छः महीने का हुआ, आप बच्चे को जो आलू है वो बॉईल करके, उबाल के अच्छे से मैश करके आप खिला सकते हैं। इसके अलावा बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो रहा है तो खिचड़ी में आलू ऐड करके दे सकते हैं, आलू के पराठे आप खिला सकते हैं। तो किसी भी फॉर्म में बच्चे की डाइट में आपको आलू ऐड करना है। इसमें अच्छा कार्बोहाइड्रेट होता है, बच्चे को अच्छी एनर्जी मिलती है। अगली चीज़, कई बार पेरेंट्स बोलते हैं कि हमारे बच्चे को तो भूख ही नहीं लगती है, वो हमेशा खाने के लिए मना करता रहता है। तो आपको देखिए बच्चे की डाइट में फ्रूट्स इंक्लूड करने हैं, उनमें अच्छा फाइबर होता है और फ्रूट्स में भी एप्पल आपको बेबी को डेली देना चाहिए। एप्पल देने से क्या होता है कि बच्चे को अच्छी भूख लगती है और जब अच्छी भूख लगेगी तो बच्चा खाने की डिमांड करेगा, तो आप बेबी को फिर आप खाना खिला सकते हैं। और भी फ्रूट्स आपको खिलाने हैं, जैसे कि आप बनाना ज़रूर बेबी की डाइट में डेली इंक्लूड कीजिए। बनाना बच्चे को काफ़ी पसंद भी होता है और ये भी काफ़ी एनर्जी देता है बच्चे को, बच्चे के वज़न बढ़ाने में भी मदद करता है। बनाना बेबी को मैश करके दे सकते हैं एकदम प्योरी की फॉर्म में, या फिर आप ओट्स बनाते हैं तो ओट्स जब थोड़ा ठंडा हो जाए तब ऊपर से बनाना डाल के और अच्छे से मैश करके उसमें वो खिला सकते हैं। आप बनाना शेक बना के अपने बच्चे को पिला सकते हैं, बनाना में थोड़ी सी दही ऐड करके भी बच्चे को खिला सकते हैं। नेक्स्ट आता है दलिया या खिचड़ी। तो जो गेहूं का दलिया होता है वो अपने बेबी को खिला सकते हैं, आप बच्चे को खिचड़ी खिला सकते हैं। ये दलिया आप मीठा भी दे सकते हैं बच्चे को या नमकीन भी दे सकते हैं अगर आपका बच्चा एक साल से बड़ा हो गया है तो। नमकीन दलिया अगर आप बना रहे हैं तो उसमें थोड़ी सी मूंग की दाल ऐड करके और जो सब्जियाँ होती हैं जैसे आलू, मटर, गाजर, ये सब ऐड करके तब आप बच्चे को अच्छे से मैश करके उसको खिलाइए, काफ़ी फ़ायदा होता है बच्चे को। और ऐसे ही आप खिचड़ी भी बना सकते हैं।
जब नमकीन दलिया या खिचड़ी बना रहे हो तो आप उसको घी में बनाइए। नेक्स्ट आता है दाल। तो बेबी की डाइट में दाल भी इंक्लूड कीजिए। दाल तो आपको बेबी को डेली ही देनी चाहिए। मसूर दाल है, मूंग दाल है, इसके अलावा अरहर दाल, चने की दाल, ये धीरे धीरे करके बच्चे की डाइट में इंक्लूड कीजिए। शुरुआत आप मूंग दाल से कर सकते हैं, फिर धीरे धीरे और भी दाल बच्चे को खिलाना शुरू कीजिए। ये प्रोटीन का अच्छा सोर्स होती हैं और इससे भी बेबी का Weight gain होता है। दाल के साथ साथ आप बेबी को जो है चावल भी ज़रूर खिलाएं। चावल खिलाने से क्या होता है, बच्चे का डाइजेशन तो अच्छा होता ही है और बच्चे का वज़न बढ़ाने में भी मदद करता है। तो आप बेबी को नॉर्मल जो राइस दाल होता है वो खिला सकते हैं, आप कर्ड राइस बनाकर बच्चे को खिला सकते हैं, आप चावल का जो डोसा होता है वो बच्चे को खिला सकते हैं, इडली खिला सकते हैं। एक मैंने रेसिपी वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने शेयर किया था कि बच्चे का वज़न एक महीने में आप कैसे बढ़ा सकते हैं, उसका लिंक मैंने यहाँ पर दे दिया है, आप वहाँ जाकर ये वीडियो देखिए तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट आता है डेयरी प्रोडक्ट, जैसे कि दूध, दही, पनीर, ये बेबी को आपको डेली देने चाहिए। कुछ बच्चे दूध नहीं पीना चाहते हैं तो ऐसे केस में आप बच्चे को दही खिलाइए, बच्चे को पनीर खिलाइए, तो ये भी बच्चे का वज़न बढ़ाने में मदद करता है। नेक्स्ट है एग। तो अंडे जो होते हैं एग, ये भी बच्चे के लिए प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स होते हैं और बेबी जब आपका आठ महीने का हो जाए तब से अपने बेबी को एग खिलाना स्टार्ट कर सकते हैं। और लास्ट पॉइंट फ्रेंड्स है ड्राई फ्रूट पाउडर। तो आपको क्या करना है, ड्राई फ्रूट पाउडर बनाने के लिए एक पैन लीजिए, उसमें आपको काजू, मखाना, अखरोट और बादाम, इनको अच्छे से रोस्ट कर लेना है और उसके बाद इसको मिक्सर ग्राइंडर में एक पाउडर की फॉर्म में एकदम ऐसे बारीक बना लेना है। ये जो ड्राई फ्रूट पाउडर है आप बच्चे के ओट्स में डाल के दे सकते हैं, खिचड़ी में डाल के दे सकते हैं, बच्चे के दूध में थोड़ा सा ऐड करके बच्चे को पिला सकते हैं। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे कि आप बच्चे को चीज़ें खिला सकते हैं और बच्चे को पता भी नहीं चलेगा, बच्चा आसानी से खा भी लेगा। तो फ्रेंड्स ये जो सारी चीज़ें हैं, जो सारी टिप्स मैंने आपको बताई, इनको ज़रूर फॉलो करें और ये बेबी की डाइट में इंक्लूड करें। डेली डेली थोड़ी थोड़ी चीज़ें आप ज़रूर खिलाइए, तो इससे बच्चे का वज़न एक महीने के अंदर ही अच्छा हो जाएगा। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.